नमस्ते, मैं फिर आपकी चाहती, आपकी अपनी Dr.Jyoti Chabria आपसे बात करने आई हूँ। आज हम टॉपिक लिए सो है जो बहुत कॉमन है, बहुत दिलचस्प है, junk food. आज के दौर में junk food का यूज़ करना काफ़ी कुछ हद तक बढ़ गया है, क्योंकि लोगों को घर का खाना पसंद नहीं आता है। माँ का प्यार भूल गए लोग, सैडली। बट एक्चुअली जो हमारे घर के यू नो इंग्रेडिएंट्स से जो बनता है वो ज़्यादा हेल्दी है। लेकिन आजकल के युग में लोग इतने बिज़ी हो गए हैं कि ना तो टाइम है, वक्त है खाना पकाने का या रुचि लेने में। आजकल सब कुछ एक ऐप पे आ रहा है। अभी junk food का क्या मतलब है? junk food वो होता है जिसमें ट्रांस फैट, जिसमें तेल, जिसमें न्यूट्रिशन कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ किया हुआ है। junk food जैसे हम मानते थे पिज़्ज़ा, बर्गर्स, रैप्स, आजकल बहुत ऑफकोर्स परिवर्तन आया है junk food में भी, मैं आपको बताऊंगी। अभी जैसे मैं स्कूल्स में काम करती हूँ, बोर्डिंग स्कूल्स में काम करती हूँ, मैं आपको मेरा एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती हूँ। जब मैं आई थी बॉम्बे से, I think thirty six years ago, तभी कॉन्सेप्ट ही नहीं था स्कूल्स में न्यूट्रिशनिस्ट को हायर करने के लिए। और यहाँ का तेलुगु डाइट टिपिकली बेंडकाई फ्राई, रसम, सांबर, यही था। तो मैंने कहा क्यों ना एक परिवर्तन लाया जाए, एक चेंज लाया जाए, एक नया कॉन्सेप्ट चालू करें। तो जब मैं स्कूल गई और मैं बच्चों से बात की तो उन्होंने कहा हमको रोज़ रोज़ वही दाल चावल सब्ज़ी नहीं खाना है मैम, एक दिन तो कुछ अलग रखा जाए। तो मैंने कहा ओके, हम खाएंगे पिज़्ज़ाज और बर्गर्स। और स्कूल वाले ऐसा चौंक गए कि अरे न्यूट्रिशनिस्ट होके मैडम ऐसा बोल रहे हैं। बेसिकली मैं पीएचडी न्यूट्रिशन में हूँ और मैंने होटल मैनेजमेंट का कोर्स किया है, और इसकी वजह से मुझे फूड का, फूड डेवलपमेंट का बहुत जानकारी भी है। तो मैंने कहा ओके, अगर आप पिज़्ज़ा खा रहे हैं तो I am okay with it. तो मैंने क्या किया, हम लोग ने मल्टीग्रेन ब्रेड का पिज़्ज़ा बेस बनाया, फिर सोया डाल के, पनीर डाल के, टोफू यूज़ करके अच्छा एक कटलेट बनाया। तो एक बर्गर जैसा बना दिए, सेम गार्निश, लेटिस था, पाइनएप्पल था, चेरी था, बिल्कुल एक हूबहू एक बर्गर दिखा। ये कम्प्लीटली एक विन विन सिचुएशन था, क्योंकि बच्चों को बर्गर पूछा, बर्गर मिला, और मुझे एक न्यूट्रिशियस रेसिपी मैंने बना दिया जो हेल्दी भी था। तो इस ये करते करते हम स्कूल में काफ़ी बदलाव लाए मेन्यूज़ में। हमने इडली, रेगुलर जो वाइट इडली है उसको रेनबो इडली बना दिया। क्या किया उसमें, मैंने गाजर, पालक, बीटरूट डाल के तो एक सुंदर सा रागी का आटा मिला के तो उसका पूरा न्यूट्रिशनल वैल्यू ही चेंज हो गया और बच्चों को बहुत पसंद आने लगा। तो हमको बेसिकली इनोवेशन करना है, इनोवेट करना है डिफरेंट रेसिपीज़ को। अगर हम बच्चों को बोलेंगे कि तुम पालक खाओ तो छोटे बच्चे नहीं खाएंगे, तो हमको उसको एक स्टोरी के साथ अटैच करना पड़ता है, जैसे पॉपॉय, क्योंकि उनके लिए पॉपॉय एक सुपर हीरो है। तो जब भी हम ऐसे कोरिलेट करते हैं तो लो तो बच्चे खुश हो जाते हैं और खाने भी लगते हैं और उसका इम्पोर्टेंस भी समझने लगते हैं। सो, आजकल का junk food में भी काफ़ी परिवर्तन आया है। That's exactly what I am saying. ये जस्टिफाई जस्टिफाई करने के लिए मैंने ये आपको ये एक्सपीरियंस बताया। जैसे पिज़्ज़ा हो, चीज़ थोड़ा सा डालो, ग्रेटेड पनीर थोड़ा सा डालो, पालक का प्यूरे बना के पालक को बॉईल करके आटे में मिला दो या मिलेट के आटे में ज्वार में मिला दो, ग्रीन आटा बनता है। फिर उसको रोल आउट करके बिस्किट कटर से काटेंगे, मिकी माउस के दो आंख डालेंगे और या तो पराठा बनाएंगे या तो पूरी तलेंगे। इसकी वजह से बच्चे खाने लगते हैं क्योंकि उनको वो मोहित करता है, उन्होंने कभी ऐसा पूरी देखा नहीं। तो आप पालक भी यूज़ कर सकते हो, गाजर भी यूज़ सकते हो, बीटरूट भी, उनका रंग बदलते जाएगा। इंडिपेंडेंस डे में हमने तीन कलर्स डाले थे तिरंगे के, एक सुपर हिट रेसिपी हो गया था। हमने 26 जनवरी को ऐसे मनाया था स्कूल्स में। तो बोलने का मतलब है junk food, देखिए मैं नहीं कहती हूँ कि बच्चों को कभी इंडल्ज नहीं करना चाहिए कि सिर्फ घर पे बनाओ घर पे खाओ, नो, क्योंकि वो उनका हक है, उनका ग्रोइंग ईयर्स है, उसमें में उसमें भी एक मज़ा है। तो कभी एक महीने में या महीने में दो बार अगर बाहर से पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा बर्गर खा भी रहे हैं या आइसक्रीम खा रहे हैं, बिरयानी खा रहे हैं, इट्स ओके, ठीक है, क्योंकि बचपना या बचपन नहीं जाना चाहिए। हेल्दी रहना ज़रूरी है, उनको समझना उससे भी ज़रूरी है, क्योंकि एक बार वो समझ गए वो क्यों उनको हम बोल रहे हैं वो खाने के लिए, वो लाइफ लॉन्ग वैसे ही खाएंगे। तो काफ़ी पेरेंट्स मेरे पास आते हैं स्ट्रेस, मैडम ये लोग सब्जी नहीं खाते, तंग करते हैं, बाहर से ही खाते हैं। तो मैं वही बोलती हूँ उनको सिर्फ एक बात कि अगर आप वही उनको एक्सप्लेन करिए कि क्यों हम ऐसा बना रहे हैं और इसका क्या बेनिफिट हो सकता है और टेस्ट में भी हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे, तो I am sure वो समझ जाएंगे। और फिर भी आप उनको वो दो या तीन टाइम महीने में वो इजाज़त दे दीजिए टू एंजॉय, टू इंडल्ज, तो I think junk food also can be be handled correctly. मैं इसी नोट पे एंड करना चाहती हूँ कि बच्चे तो बच्चे हैं और बच्चे रहने चाहिए, एंड लाइफ तो इज़ मेंट टू एंजॉय, लेकिन उनको ये सबक और ये सीख देना बहुत ज़रूरी है। What choices to pick up, क्या चॉइसेस करें और क्यों। सो, मैं चाहती हूँ कि बच्चों, बड़ों, enjoy healthy and happy life, अच्छा खाओ पियो, एक्सरसाइज करो, स्ट्रेस फ्री रहो और खुश रहो। थैंक यू। जब तक नेक्स्ट टाइम मिलेंगे।